Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. और यहाँ पर हम आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आए हैं। महादेवी वर्मा का जीवन परिचय कैसे याद करें, ट्रिक से कैसे लिखें, ट्रिक से। केवल आपको ट्रिक याद करनी है और कुछ करने की जरूरत नहीं है। वो आप चाहे कक्षा बारहवीं का लीजिए या फिर दसवीं का, ये दोनों क्लास के लिए इंपॉर्टेंट है महादेवी वर्मा का जीवन परिचय। सो प्लीज आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो प्लीज यार अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ठोकिए, शेयर ठोकिए, हर चीज ठोक डालिए, लेकिन आपको करना जरूर है। ओके, तो चलिए देखते हैं महादेवी वर्मा का जीवन परिचय आपको कैसे याद करना है। सबसे पहले इनका जन्म याद करना है, इनकी मृत्यु याद करनी है, स्थान याद करना है और पिता का नाम याद करना है। बस इन अगर चार चीजों को याद कर लिए तो आप तो चाहे जैसा भी जीवन परिचय रहे उनको उधार देंगे। देखिए कैसे, महादेवी वर्मा का जन्म 1907 ईस्वी में हुआ था। महादेवी वर्मा का जन्म कब हुआ था? 1907 ईस्वी में हुआ था। महादेवी वर्मा का मृत्यु उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में हुई थी। देखिए सात सात कामन मिला उन्नीस उन्नीस, बस यहां से देखिए सात के बाद आठ कर दीजिए और सात दोबारा लिख दीजिए बस। तो जन्म 1907 और मृत्यु उन्नीस सौ सत्तासी। ये जो सात है इसको बना दीजिए आठ, ये जो जीरो है इसको बना दीजिए एक जीरो लगा के आठ, बाकी सात वही सेम है, बस यहाँ पे जीरो और यहाँ पे आठ, बाकी सब सेम ही रहेगा। बस ये समझ लीजिएगा कि मृत्यु में हम लोग क्या करेंगे, ये जी जो जीरो है इसको आठ बना दीजिएगा और महादेवी वर्मा का मृत्यु पता चल जाएगा। तो महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी में फर्रुखाबाद, अभी मृत्यु को नहीं लेंगे, जैसे मैं बता रहा हूं वैसे लिखना है। महादेवी वर्मा का जन्म 1907 ईस्वी में फर्रुखाबाद नामक स्थान पर हुआ था। इनके पिता का नाम गोविंद प्रसाद वर्मा जी था। ये हिंदी जगत की महान कवित्री महादेवी वर्मा ने अपनी आरंभिक शिक्षा इंदौर से की। जैसे मैं बता रहा हूं वैसे करना है। इनका विवाह 1916 ईस्वी में रूप नारायण वर्मा से किया गया था। अपने विवाह के बाद इन्होंने मैट्रिक, एफ ए तथा एम ए की परीक्षाएं उत्तीर्ण की। इन्होंने प्रयाग महिला विद्यापीठ के प्रधानाचार्य के पद पर भी को सुभो सुशोभित किया, यह रह चुकी थी। महादेवी वर्मा उत्तर प्रदेश विधान परिषद की सदस्य भी रही और इन्हें पद्म पद्म भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। और इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी को हो गई। अब रचनाएं, तो महादेवी वर्मा ने गद्य एवं पद्य दोनों में श्रेष्ठ रचनाएं की है। इनकी प्रसिद्ध रचनाएं निम्न है, जैसे कौन कौन सी? काव्य, निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, दीपशिखा, यामा इत्यादि। निबंध संग्रह, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, श्रृंखला की कड़ियां इत्यादि इनकी निबंध संग्रह थी। आलोचनात्मक ग्रंथ कौन कौन से थे? हिंदी का विवेचनात्मक गद्य इनकी क्या थी?
आलोचनात्मक ग्रंथ थी। तो ये मेरे प्यारे बच्चों महादेवी वर्मा का जीवन परिचय। और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।